Launch एक Book Summary के बारे में डिस्कशन करेंगे जो Jeff Walker के द्वारा लिखी गई है। जॉन गालकर लर्निंग हर्ब्स के फाउंडर है। उनका पैशन था मेडिकल हर्ब्स के ऊपर रिसर्च करना। रिसर्च करके उन्होंने एक एजुकेशनल बोर्ड गेम बनाया। उस गेम का नाम रखा उन्होंने wild craft and herbal adventure game. उन्होंने ये गेम अपनी वाइफ और बच्चों को सिखाया। ये गेम लोगों को मेडिकल हर्ब्स के बारे में सिखाता है। यही था इस गेम का पूरा का पूरा मकसद। जॉन अपने डैडी से बीस हज़ार डॉलर का उधार लेते हैं और 1500 बोर्ड गेम का ऑर्डर प्लेस करते हैं। जब ऑर्डर उनके घर में आता है तो पूरा का पूरा घर भर जाता है और जॉन ने एक लॉन्च पार्टी ऑर्गेनाइज की। 500 लोग उस पार्टी के अंदर आते हैं, पर वहाँ केवल 12 बोर्ड गेम ही बिक पाते हैं और उनका जो पूरा का पूरा परिवार है ना, वो शौक में पड़ गया और जॉन का पूरा दिल टूट गया और वो डूब गया डेप्थ में। उनका पूरा माल स्पेयर बेडरूम में और सेकंड बेडरूम में पड़ा था। वो ये आइटम देख के बिताने लगे। जॉन की वाइफ के कहने पर उन्होंने प्रोडक्ट लॉन्च सर्च करना शुरू किया। उन्होंने product launch formula dot com की हेल्प से 670 बोर्ड गेम सेल किए और धीरे धीरे सक्सेसफुल होते गए। बाद में उन्होंने लर्निंग हब्स डॉट कॉम बनाया। उसके अंदर वो मेंबरशिप से भी कमाई करने लगे। जॉन के लिए लॉन्च टीम ने क्या क्या किया उनके बारे में देखते हैं। Launch team mainly social media platform use करती है। इस बुक का सबसे पहला पॉइंट ये है कि नीड एन ईमेल लिस्ट। अगर आपके फॉलोवर लिस्ट बहुत ज़्यादा बड़ी है, चाहे वो फेसबुक पे हो चाहे वो यूट्यूब पे हो, फिर भी कभी ना कभी आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है, नहीं तो टर्मिनेट भी हो सकता है। इसलिए आपको कम्युनिटी मेंबर्स के ईमेल लिस्ट आपके हाथ में रहना चाहिए। और अगर आप इंफॉर्मेशन बेस्ड प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो you must need an email list. और इसी बुक का सेकंड पॉइंट है प्रोडक्ट लॉन्च फॉर्मूला, यानी educate people about your product. लोगों को आपके प्रोडक्ट के बारे में छोटे-छोटे वीडियोस बना के वो अवेयर करो अपने प्रोडक्ट के बारे में। वो पाँच मिनट की वीडियो भी हो सकती है या दस मिनट की भी हो सकती है। आपको कोई भी वीडियो दो घंटे का नहीं बनाना है, क्योंकि दो घंटे का प्रमोशनल वीडियो कोई भी देखना पसंद नहीं करता। Educate people with tiny bit of videos. और थर्ड पॉइंट है हमारा डिवाइड कंटेंट, यानी प्री प्री लॉन्च कंटेंट। ये सेक्शन अनाउंसमेंट करता है कि एक प्रोडक्ट आ रहा है। एंड इसी के अंदर हमारा नेक्स्ट है प्री लॉन्च कंटेंट, यानी वाई, व्हाट, हाउ, ये तीन जो क्वेश्चन है इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है अपने ऑडियंस को। यदि ये प्रोडक्ट परचेज किया तो कस्टमर की लाइफ में क्या वैल्यू एडिशन होगी, क्या उसकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आएगा। एंड हमारा फोर्थ पॉइंट है कोलैबोरेट विद पार्टनर्स, यानी make a relationship with market leaders. आपके प्रोडक्ट के साथ मार्केट लीडर के प्रोडक्ट को भी प्रमोट करना चाहिए, जैसे आप उनकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर रहे हो। एंड हमारा फिफ्थ पॉइंट है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। एक एग्जांपल बताता हूँ, एक पाँच साल का एक्सपीरियंस्ड यूट्यूबर का सपोर्ट यदि नए यूट्यूबर लेगा तो क्योंकि एक्सपीरियंस लोगों की हेल्प लेने से आपका जो टाइम और एनर्जी दोनों ही सेव होगी। नए यूट्यूबर्स बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं और बहुत ज़्यादा हसल करते हैं और धीरे धीरे ग्रोथ करते हैं, उनको बहुत टाइम लगेगा बड़ा बनने में। इसलिए आपको एक यूट्यूब मेंटर हायर करना चाहिए, क्योंकि ये क्विक एंड स्मार्ट तरीका होता है, इसलिए हमको पे करना पड़ता है। इसे ही हम कहते हैं कि opportunity cost. In short, hire a mentor. चलो अब हम फटाफट से इस बुक की समरी को समराइज कर लेते हैं, जो भी पॉइंट्स हमने डिस्कशन किए थे। तो सबसे पहला पॉइंट है create and keep a email list. Second point है educate people about your product. And हमारा थर्ड पॉइंट है डिवाइड योर ग्रेट कंटेंट। और हमारा जो फोर्थ पॉइंट है वो है कोलैबोरेट विद पीपल। एंड हमारा जो फिफ्थ पॉइंट है वो है smart payment to reduce your work and opportunity cost. Friends, please do like, share, comment and subscribe. और अभी तक घंटा नहीं दबाया तो भाई साहब घंटा दबा लो।